और उनके साथ चर्चा करेंगे सूत्रधार श्री naveen choudhary जी। निधी त्रिपाठी जी आज के समय की एक दमदार छात्र राजनीति का चेहरा है, उनके साथ में बहुत रोचक बातचीत करने वाले हैं श्री naveen choudhary जी। मैं आग्रह करूंगा लेखक श्री मुकेश तिवारी जी से कि वे आएं और निधी त्रिपाठी जी का स्वागत करें। ये एक बड़ी दिशा और दशा तय करने वाला है देश की। मैं आग्रह करूंगा मुकेश तिवारी जी से कि वे श्री naveen choudhary जी का स्वागत करें। ये एक बहुप्रतीक्षित सत्र है, आप दोनों का बहुत इंतजार हो रहा था और बहुत रोचक बातचीत के लिए हम बिल्कुल तैयार हैं। ये मंच आपके हवाले।
सर ने पहले बहुत प्रेशर बढ़ा दिया है मेरे ऊपर कि बहुत रोचक सत्र है, अब जो है इसके बाद मुझे परफॉर्मेंस प्रेशर आ गया कि अगर अच्छा नहीं हुआ तो क्या होने वाला है। तो जो भी हो जैसा भी हो, आपको एंड में यही कहना है कि अरे दोनों लोग क्या धांसू बोल रहे हैं यार, गजब का था माहौल। और निधि जी की भले कम तारीफ करना, मेरी बहुत करना, बोल रहा है यार बहुत बहुत अच्छा आदमी है। तो आज का जो सत्र है छात्र राजनीति और आंदोलन, और खैर हमारे लिए भी खास है क्योंकि निधि जी छात्र राजनीति से जुड़ी हैं, मैं भी छात्र राजनीति से जुड़ा रहा हूँ। छात्र आंदोलन का इतिहास हमारे देश में 200 वर्ष पुराना है और एकेडमिक एसोसिएशन बने थे, डिबेटिंग सोसाइटीज़ बनी थी और उसके साथ ये सारी चर्चा छात्र आंदोलनों की शुरू हुई। जो पहला डॉक्यूमेंटेड हमें दिखता है छात्र आंदोलन हमारे यहाँ, वो 1905 में बंगाल विभाजन के लिए लॉर्ड कर्जन की का पुतला जलाने के साथ दिखा था। और उसके बाद जो है कई सारी घटनाएं होती रही, बहुत सारे आंदोलन इस देश ने देखे हैं छात्र राजनीति में और उसके परिणाम जो है हमने अलग-अलग तरीके से देखे हैं। तो आज निधि जी के साथ इसी विषय पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले सबसे पहले मैं निधि जी को बधाई देना चाहता हूं कि तीसरी बार ये राष्ट्रीय महासचिव निर्वाचित हुई हैं विद्यार्थी परिषद की। और इसी के साथ निधि जी, मेरा पहला सवाल ये है कि विद्यार्थी परिषद के इतिहास में इससे पहले महिलाएं जनरल सेक्रेटरी नहीं होती थी, तो क्या हुआ कि देर लगी आने में तुमको, इतना समय गुजर गया और उसके बाद जो है विद्यार्थी परिषद ने पहली बार, आ, क्योंकि हम उस देश से हैं जहां हम यत्र नार्यस्तु पूजन्ते की बात करते हैं, नारी शक्ति की बात करते हैं, लेकिन एक ऐसा सशक्त छात्र संगठन इतने साल लेता है एक महिला को, एक छात्रा को उस जगह पर लेके आने के लिए।
सबसे पहले तो मैं indore की अपनी प्रबुद्ध जनता को, आप सभी को प्रणाम करती हूँ विद्यार्थी परिषद पूरे परिवार की ओर से। और, अ, जैसे कि अभी हमारे एंकर महोदय ने कहा कि मैं पहली नेशनल जनरल सेक्रेटरी हूँ, छात्रा पहली नेशनल जनरल सेक्रेटरी ABVP में हूँ, तो मैं इतना तो विश्वास के साथ कह ही सकती हूँ कि मैं पहली हूँ पर आखिरी नहीं। मेरे बाद बहुत सारे लोग आएंगे और नेशनल जनरल सेक्रेटरी के दायित्व का निर्वहन भी करेंगे।
और अगर बात करें कि एक महिला होने के नाते इतना वर्ष लगा विद्यार्थी परिषद में आने के लिए, तो मुझे लगता है कि विद्यार्थी परिषद जेंडर बायस्ड नहीं है और हम ये नहीं देखते हैं कि छात्रा है या छात्र है। एक कार्यकर्ता के नाते से किसी व्यक्ति में वो गुण है कि वो नेशनल जनरल सेक्रेटरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकता है और संगठन को आगे ले जा सकता है, तो उस नाते से संगठन कार्यकर्ता को दायित्व देता है और वो कार्यकर्ता उस दायित्व का निर्वहन करता है। तो उसी कड़ी में मैं हूँ और मैं उस दायित्व का निर्वहन कर रही हूँ। और मुझे ये गर्व भी है कि विद्यार्थी परिषद ने इस विषय में सोचा है और एक छात्रा जनरल सेक्रेटरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी पर है। अन्य किसी छात्र संगठन ने आज तक ये विचार भी नहीं किया, उनके अंदर ये विश्वास ही नहीं है कि वो किसी छात्रा को जनरल सेक्रेटरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी दे पाएं। तो
मैं प्राय लेफ्ट के ऑर्गेनाइजेशंस में फेस बहुत सारे देखता हूँ, तो आप ये कह रहे हैं कि बिल्कुल भी वहाँ किसी को बनाया नहीं गया है।
लेफ्ट ऑर्गेनाइजेशंस की अगर बात करें तो वो तो ऑर्गेनाइजेशंस ही ऐसे हैं जो फेमिनिज्म का टैबू लेकर के घूमते हैं, फेमिनिज्म की बात करते हैं, पर अगर आप देखें तो उनके तो पॉलिट ब्यूरो में ही सिर्फ एकमात्र महिला है, और वो भी इसलिए क्योंकि एक किसी व्यक्ति की पत्नी होने के कारण वो पॉलिट ब्यूरो में है, उसके अलावा तो कहीं नहीं। नेतृत्व की अगर बात करें तो कौन सी ऐसी छात्रा है जो आज नेशनल लेवल पर जा करके और देश को रिप्रेजेंट करने की कोशिश करे पॉजिटिव सेंस में, on a positive sense. Negative चीज़ों में तो बहुत सारी चीज़ों में उनके लोग हैं, बट जहाँ पर भी एक नेतृत्व देने की बात आए, मंच देने की बात आए, तो वहाँ हमेशा ही पुरुषों को आगे करने का कार्य उन छात्र संगठनों में होता है। बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी हैं अपने पास में और समय-समय पर वैसी चीज़ें हम लोगों को देखने को मिलती भी हैं। और महिलावाद की बात भी करेंगे, प्रोग्रेसिव भी बोलेंगे अपने आप को, बट प्रोग्रेसिव होने के साथ-साथ में रेप के केसेस उनके छात्र संगठन में उन्हीं के पुरुष कार्यकर्ता अपनी छात्रा कार्यकर्ताओं का रेप करते हैं, बहुत सारे केस हमारे सामने हैं उनके यहाँ। महिलाओं के साथ में अभद्रता की जाती है, उसके केसेस भी हम लोगों को देखने के लिए मिलते हैं। अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में ऐसे केस भी सामने आते हैं कि जब कोई एक लड़की विद इन ऑर्गेनाइजेशन अगर सेक्सुअल हैरेसमेंट या रेप के ऊपर आवाज़ उठाना चाहती है तो उसी छात्र संगठन के ऐसे मेल स्टूडेंट होते हैं, कार्यकर्ता होते हैं जो कहते हैं कि नहीं नहीं, इस पे बोलने की आवश्यकता नहीं है। निर्भया का बलात्कार का केस हुआ 2012 दिसंबर में, उसके बाद में जब डॉक्यूमेंट्री में अपना फेस चमकाना था तो बहुत सारे लोग इंडिया गेट पर प्रदर्शन करने गए, बट मुझे गर्व है कि मैं ऐसे विद्यार्थी परिषद छात्र संगठन की कार्यकर्ता हूं जिसने अंत तक निर्भया की मां का साथ दिया जब तक कि रेपिस्ट को फांसी नहीं हो गई, और हम हर एक कदम पर उनके साथ में खड़े थे। तो विद्यार्थी परिषद ये डिफरेंस जो है, अंतर, वो हमें साफ देखने को मिलता है कि कौन कैमरे के आगे अपना फेस चमकाने के लिए और फेक पब्लिसिटी के लिए फेमिनिज्म का टैग अपने ऊपर लगा करके वो ये सब बातें करना चाहता है, या फिर कोई व्यक्ति ऐसा है या कोई एक छात्र संगठन ऐसा है जो उसके विषय में बात करे या ना करे, परंतु जो एक रियल फेमिनिज्म है या हम कहें कि जो एक रियल महिला सशक्तिकरण की बात है उसको लेकर के जाता है, वो चाहे आज ABVP मिशन साहसी के माध्यम से 12 लाख से ज़्यादा लड़कियों को सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग देनी हो, या फिर ऋतुमती अभियान के तहत मेंस्ट्रुअल हाइजीन के ऊपर गर्ल्स को जो बस्तियों में रहने वाली महिलाएं हों उनको अवेयर करना हो। तो ये सशक्तिकरण की बात होती है। मतलब सिर्फ एक टैबू लगा करके कॉलेजेस में पढ़ने वाली लड़कियों को, अ, महिलाओं का पुरुषीकरण कर देना ये फेमिनिज्म नहीं है, बल्कि महिलाओं को सशक्त करना ताकि वो आर्थिक रूप से इंडिपेंडेंट हो सकें। इस दिशा में अगर हम बढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा और यही एक डिफरेंस है हमारे बीच में।
मेरे ख्याल ये बड़ी शानदार लाइन है कि महिलाओं का पुरुषीकरण करना फेमिनिज्म नहीं है, सशक्तिकरण करना जो है वो फेमिनिज्म है। बहुत ही बढ़िया। मेरे पास समय कम है, वरना मैं इस विषय पे और बहुत सारी चीज़ें पूछना चाहता था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि कम समय में हम जितने ज़्यादा मुद्दे उठा सकें। निधि जी, मेरा अपना मानना है कि कोई भी देश जो है आगे तब बढ़ता है जब उसका culture, उसकी भाषा उसके साथ होती है। हमारे देश में जो है भाषा, जॉब की भाषा अंग्रेजी हो गई है। एक हम देखते हैं किसी एक भाषा को हम बना भी नहीं सकते हैं। 1965 में तमिलनाडु में छात्र आंदोलन हुआ और वो हिंदी के विरोध में हुआ था, जब दो हमने भाषाओं की बात की, हिंदी अंग्रेजी, तीन भाषाओं की बात नेहरू जी के बाद हुई थी कि तीन भाषाएं होंगी। तो छात्रों का आंदोलन उस भाषा के विरोध में रहा और अंग्रेजी जो है कहीं ना कहीं एक कॉमन भाषा बनती चली गई है और हमारे ही देश में हमारी भाषाएं कहीं ना कहीं पिछड़ती जा रही हैं, वो पिछड़पन का शिकार होती जा रही हैं। आपका जो विषय है, आपने एमए संस्कृत में किया है, उसमें पीएचडी आप कर रहे हैं, देववाणी कहा जाता है और प्रत्येक भारतीय भाषा जो है कहीं ना कहीं संस्कृत से ही वो निकलती है, उसका मूल वहाँ से है। तो क्या विद्यार्थी परिषद अन्य विषयों के साथ, क्योंकि मैं आंदोलन सिर्फ ये नहीं मानता कि आंदोलन जो है सड़क पे खड़े हों, आप नारे लगाएं और वो आंदोलन हुआ। आंदोलन एक है जहाँ पे कि कंटिन्यूएशन में काम हो रहा है, जैसे इन्होंने बहुत सारे उदाहरण दिए थे, काम करते हुए हम क्या समाज को बदलने का प्रयास कर रहे हैं। तो क्या भाषा को लेकर विद्यार्थी परिषद ऐसा कुछ काम कर रहा है जहाँ भारतीय भाषाओं को लेकर प्राइड बढ़े, उसको लेकर नौकरियों की का जो स्कोप है वो ज़्यादा बढ़े?
बिल्कुल, अ, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, अ, जब संविधान अपना बन रहा था तो संविधान बनने के टाइम पर ही इस, अ, राष्ट्रभाव वाले विद्यार्थी संगठन ने अपनी तीन डिमांड्स दी थी और उसमें एक डिमांड ये भी थी कि राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी को स्वीकृति मिले, कम्युनिकेशन की जो भाषा हो वो हिंदी हो। ये विद्यार्थी परिषद ने संविधान बनने के समय में ही अपनी संविधान सभा को ये सुझाव दिया था और आज भी विद्यार्थी परिषद उसी बात को लेकर के दृढ़ है, ना सिर्फ हिंदी बल्कि समस्त भारतीय भाषाओं, अ, को संपोषण मिलना चाहिए, उनका संवर्धन होना चाहिए। और मुझे, अ, खुशी भी हो रही है ये देख करके कि जो अभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आई, वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भारतीय भाषाओं के संवर्धन के लिए बहुत काम हो रहा है। और अच्छा है कि जब इम्प्लीमेंटेशन के लिए हम आगे बढ़ेंगे तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में जो, अ, भारतीय भाषाएं हैं उनके सुदृढ़ीकरण के ऊपर जोर होगा।
और सच बात ये भी है कि हम, मेरा जो अपना खुद का थॉट है, वो थॉट प्रोसेस ही हमारा, हमारी अपनी खुद की भाषा में होता है। किसी आयातित भाषा में जैसे ही हम कार्य करने की कोशिश करते हैं, हमारी बुद्धि कुंद होने लगती है। और इसलिए आवश्यकता है कि हमारा जो वास्तविक विकास होगा वो हमारी भारतीय भाषाओं के माध्यम से ही होगा। तो आज विद्यार्थी परिषद भी अपने भाषणों में हो या फिर हमारी जो प्रेस नोट आती है उसमें भी हम हिंदी भाषा में ही हमारी ज़्यादातर प्रेस नोट्स आती हैं। और उसमें में भी हमारा प्रयास ये भी होता है कि हम उसमें आज जैसे कुछ कुछ शब्द हैं कि वो शब्द ऐसा लगता है कि वो इंग्लिश के ही शब्द हैं और अंग्रेज वो उनका हिंदी गायब ही हो गया है। तो हमारा प्रयास ये भी होता है कि ऐसे अगर संस्कृत निष्ठ हिंदी शब्द है जिसका शायद किसी व्यक्ति को अर्थ समझ में नहीं आएगा तो ब्रैकेट में वो सरल शब्द भी डाल दिया ताकि आपको समझ में आए। तो दो बार वो शब्द आप देखेंगे पर तीसरी बार आपको वही शब्द ध्यान में आएगा। और मैं अगर अपनी व्यक्तिगत रूप से बात करूँ तो मुझे एक दो बार कुछ लोगों ने कहा कि आप ऐसे ऐसे शब्द बोलती हैं जो समझ में नहीं आता है, आप सोशल मीडिया पर ऐसे शब्द लिखती हैं हिंदी के जो समझ में नहीं आता। तो मैंने उनको एक ही बात बोली कि जब आप अंग्रेजी के गुच्छ हमारे ऊपर फेंकते हो तो वो गुच्छ सुनने के बाद हम भी तो डिक्शनरी चेक करते हैं ना कि आपने क्या बोला। तो जब मैं हिंदी के शब्द बोल रही हूँ कुछ, और सबसे बड़ी बात अंग्रेजी के शब्द के लिए हिंदी क्या होगी उसके लिए तो डिक्शनरी आपको पता है, पर ये हिंदी के शब्द के लिए कौन सी डिक्शनरी खोलना है यही नहीं पता आपको, आप क्या करोगे उसमें। तो मेरे, मेरा व्यक्तिगत रूप से भी ये प्रयास होता है कि ऐसे शब्दों का प्रचलन रहे जिसके कारण से वो बार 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 सुनते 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 ये आदत हो जाती है कि कल को आप भी वो शब्द प्रयोग करने लग जाते हैं। तो ये एक प्रयास है थोड़ा, विद्यार्थी परिषद लगातार इस तरीके से जुड़ा हुआ है। और जब भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति चूंकि एक शिक्षा में आमूलचूल परिवर्तन करने के लिए हम सभी के बीच में आई है, तो उसके माध्यम से जब हम भारतीय भाषाओं के विषय में चर्चा करेंगे तो भारतीय भाषाओं का संवर्धन निश्चित ही होगा। और जो उसके, उसके कारण से जो एक मानसिक विकास होना है, विद्यार्थी का, एक छात्र का जो मानसिक विकास होना है, वो भी तीव्र गति से हो पाएगा। और इसके साइंटिफिक प्रमाण भी हम लोगों को देखने को मिलते ही हैं।
मेरा ना अपना एक अपना हिडन मोटिव था इसके पीछे। हम हिंदी के लेखक है ना, हमारे पाठकों की संख्या ज़्यादा बढ़ेगी जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग हिंदी पढ़ेंगे, तो मैंने कहा कि थोड़ा मैं अभी अपना कुछ उसमें घुसा दूँ। आ, हम अब कैंपस की तरफ एक बार बढ़ते हैं और आंदोलनों की ही बात है चूँकि, तो नवनिर्माण आंदोलन हुआ था गुजरात में 1974, शुरुआत 73 दिसंबर में हुई थी और एक इंजीनियरिंग कॉलेज में हॉस्टल की फीस हाइक हुई 20% और उसके बाद वहाँ विरोध शुरू हुआ और धीरे धीरे ये गुजरात में, गुजरात यूनिवर्सिटी के साथ शुरू हुआ आंदोलन। वहाँ पे भी छात्रों ने स्ट्राइक किया और थोड़े समय में ये राज्यव्यापी जो है आंदोलन बन गया। और उसके बाद धारा 144 भी लगी, काफ़ी कुछ छात्र उसमें गिरफ्तार हुए, इनफैक्ट सरकार चली गई उस, उस आंदोलन के चक्कर में। तो ये इतिहास की बात है और इतिहास जो है हमेशा खुद को दोहराता है। शायद डेढ़ साल पहले की बात है जहां JNU के अंदर भी एक आंदोलन शुरू हुआ फीस हाइक को लेके, और वो मुद्दा मुझे लगता है कि फीस का ठीक है, लेकिन एक साथ साथ मुझे एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ पता लगी जब मैं वहाँ की फीस JNU की देख रहा था तो आ, मेरे ख्याल से अस्सी रुपये ऐसा कुछ, दो सौ अस्सी रुपये के आसपास कुछ है। मैं जब कॉलेज में था 97-98 के टाइम में राजस्थान विश्वविद्यालय में, जो कि स्टेट यूनिवर्सिटी है, वहाँ पे हॉस्टल की फीस छत्तीस हज़ार रुपये थी, यानी तीन हज़ार रुपये हर महीने एक छात्र को देना है। ये वो समय था जब पर कैपिटा इनकम कम है और गरीब बीमारू राज्य है वहाँ के, तो ऐसे ही अन्य स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में भी, भी है, ऐसा ही होगा। तो क्या विद्यार्थी परिषद को ये नहीं लगता कि शिक्षा जो है, बिना शिक्षा के देश आगे नहीं बढ़ेगा, युवा आगे नहीं बढ़ेगा, और शिक्षा के लिए जो एक बेसिक चीज़ है अफोर्डेबिलिटी, बाहर कमरा नहीं रह सकते, हॉस्टल में लिमिटेड सीट्स हैं उनके पास, हर कोई सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं आ सकता, वहाँ भी सीट का लिमिटेशन है। तो क्या कहीं ये अफोर्डेबिलिटी को बढ़ाने का प्रयास हर यूनिवर्सिटी में हर बच्चा पढ़ सके, उसकी कॉस्ट नहीं हो, एक नहीं हो, मैं मानता हूँ कि शिक्षा तो फ्री ही हो एक तरह से, यूनिवर्सिटीज़ का प्राइवेटाइजेशन बढ़ता जा रहा है, वो भी मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं शिक्षा को महंगा करता जा रहा है, वो रीच से बाहर ले जा रहा है। दूसरा नुकसान यूनिवर्सिटी के प्राइवेटाइजेशन का ये भी है कि वो यूनिवर्सिटीज़ कभी भी छात्र आंदोलनों को पनपने नहीं देंगे, जो कि छात्र आंदोलनों का होना बहुत आवश्यक है। दोनों एस्पेक्ट से एजुकेशन की अफोर्डेबिलिटी को लेके क्या विद्यार्थी परिषद कोई प्रयास कर रहा है? मैं अगर कर रहा हूँ मैं जानता नहीं हूँ इसके बारे में, क्योंकि मुझे वो दिखा नहीं, और मुझे लगता है कि छात्र संगठनों का बहुत ज़्यादा फोकस इसकी तरफ है नहीं कि सेंट्रल हो या स्टेट यूनिवर्सिटी हो, वहाँ पे एक सी सुविधाएं हों, एक तरह से फीस का स्ट्रक्चर हो।
अ, अगर विद्यार्थी परिषद अपने संगठन के प्रयासों के ऊपर अगर स्पेशली फोकस करने के बारे में बात करूँ मैं, तो मुझे ध्यान में है कि जब JNU कैंपस के अंदर, जो कि मेरा खुद का भी वो कैंपस है और मैं भी उस आंदोलन की सहभागी रही हूँ, उस परिसर में जब फी हाइक का एक मूवमेंट हुआ तो उसके बाद में पूरे विद्यार्थी परिषद ने भी वहाँ पर आंदोलन किया, क्योंकि विद्यार्थी परिषद का ये मानना है कि अफोर्डेबल एजुकेशन होनी चाहिए, सर्वसुलभ शिक्षा होनी चाहिए। मेडिकल की फीस आज के समय में हम देखें, इंजीनियरिंग की फीस देखें या एमबीए बहुत सारे स्टूडेंट्स करते हैं, एमबीए की फीस अगर हम देखें तो 12 लाख 14 लाख रुपए तक फीस होती है। तो कोई एक ऐसा विद्यार्थी जिसके घर में शायद इनकम इतनी नहीं है, पापा की आय या माता पिता की आय इतनी नहीं है, परंतु वो करना चाहता है, अच्छा पढ़ना चाहता है, तो वो नहीं पढ़ पाता है, उन चीज़ों से वो चूक जाता है। तो अफोर्डेबल एजुकेशन तो होनी ही चाहिए और उसके नाते से ये विद्यार्थी परिषद की डिमांड भी है कि शिक्षा का बजट भी बढ़ाया जाना चाहिए, जिसके कारण से शुल्क में कमी आएगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोग शिक्षा ग्रहण कर पाएंगे। दूसरा एक पॉइंट आपने बात की निजीकरण की। मेरा विद्यार्थी परिषद के नाते से अगर बात करूं और मेरा व्यक्तिगत मत भी अगर रखूं तो निजीकरण का विरोध नहीं है, विरोध है व्यापारीकरण का। यदि अगर हम निजीकरण का विरोध करते तो शायद रविंद्रनाथ जी द्वारा एस्टैब्लिश आज विश्व भारती हम लोगों के बीच में नहीं होती। अगर निजीकरण का विरोध होता तो शायद बीएचयू नहीं होता। अगर निजीकरण का विरोध होता तो आज जो एक इतनी बड़ी राजस्थान में महिलाओं के लिए यूनिवर्सिटी खुली है वो शायद नहीं होती, या आप डीएवी स्कूल्स नहीं होते। तो बहुत सारे ऐसे निजी महाविद्यालय, विश्वविद्यालय भी हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं एजुकेशन सिस्टम के लिए, पर विरोध है व्यापारीकरण का, जहां पर शिक्षा सिर्फ और सिर्फ एक व्यापार का माध्यम बन जाती है कि आप इतने ज़्यादा से ज़्यादा शुल्क लो और उसके आधार पर आप लोगों को पढ़ाओ। तो जब व्यापार शिक्षा को आप समझने लग जाते हैं तो हमारे यहाँ तो वैसे में भी भारतीय संस्कृति में भी शिक्षा जो है वो कभी व्यापार का माध्यम नहीं रही है, बल्कि शिक्षा तो हमेशा चरित्र निर्माण में काम आई है, भविष्य के लिए एक भावी, एक अच्छा नागरिक तैयार करने के लिए काम में आई है। परंतु व्यापार जब हम शिक्षा को मानने लग जाते हैं तो वहाँ से पतन शुरू हो जाता है, क्योंकि आपने फीस तो ले ली बट आपकी अकाउंटेबिलिटी किसी के प्रति फिक्स ही नहीं है कि आपको जवाब किसको देना है, आपकी जवाबदेही फिक्स नहीं है। तो इस कारण से व्यापारीकरण का विरोध है, क्योंकि निजी संस्थाएं अच्छा कर रही हैं, बहुत सारे संस्कृत के गुरुकुल हैं, मुझे ध्यान में है मेरठ में एक प्रभात आश्रम गुरुकुल है, चोटीपुरा गुरुकुल है मेरठ, उसके अलावा बहुत सारे ऐसे गुरुकुल हैं जो आज के समय में बहुत अच्छी शिक्षा दे रहे हैं, वो निजी रूप से चलते हैं। आर्य समाज के बहुत सारे गुरुकुल हैं, वो निजी चलते हैं, परंतु वो शिक्षा बहुत अच्छी दे रहे हैं और अगर उनको कहीं से डोनेशन मिलता है तो वो समाज को दान भी देते हैं। तो इस कारण से व्यापारीकरण का विरोध होना चाहिए और अफोर्डेबल एजुकेशन होनी चाहिए, उस पर तो कोई मत है, मतलब दो राय होनी ही नहीं चाहिए। सबको शिक्षा मिलनी चाहिए और अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, ये एक उद्देश्य हम सबका होना चाहिए।
पूरी तरह सहमत हूँ। निजीकरण और व्यापारीकरण आई थिंक ये बहुत बड़ा बढ़िया आपने डिफरेंशिएशन दिया है, क्योंकि मेरा अपना मानना है कि शिक्षा, स्वास्थ्य और इंफ्रास्ट्रक्चर ये जो है ये सरकार का काम है, बाकी चीज़ें चली जा सकती हैं। अब अब एक बड़ा ज्वलंत मुद्दा है और ये चूंकि कोरोना आया फिर मुद्दा दब गया, C A A N R C. 1979 में आसाम में छात्र आंदोलन शुरू हुआ था और ये आंदोलन जो है इलीगल इमिग्रेंट्स जो थे बांग्लादेश के, वहाँ से शुरुआत हुई और वो आंदोलन आगे चला। उसके बाद उसका परिणाम ये रहा कि प्रफुल्ल महंतो जो है वहाँ पे मुख्यमंत्री भी बने। समय बदला, अब धीरे धीरे जो है हम इंक्लूसिवनेस की बात करते हैं। पिछले कुछ समय से जो डिबेट चली आ रही है, डिबेट चली आ रही है जिसमें लेफ्ट ऑर्गेनाइजेशंस, इसमें JNU का भी मैं सेडिशन वाला जो केस है उसको जोड़ूंगा, कि वहाँ जो नारेबाजी होती है जहाँ कश्मीर की आज़ादी की बात की जाती है, तो समय जिस तरह से चेंज हो रहा है, ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, सब इंक्लूसिवनेस की बात हो रही है, कुछ डिफ्रेंशिएशन नहीं है। तो यहाँ पे बोलने की आज़ादी की बात हुई, सी एन आर सी के जरिए हम बात कर रहे हैं जहाँ पे एक ये भय है कि समाज का एक तबका जो है एक धर्म विशेष को टारगेट करके ये काम किया जा रहा है। तो विद्यार्थी परिषद में इसके ऊपर बहुत समय आरोप लगे कि विद्यार्थी परिषद जो है वो नेशनलिज्म के नाम पे और जो है अटैक कर रहा है विधर्मियों पे जो हिंदू धर्म से जुड़े हुए नहीं है। तो इसको जो है ये क्या धार्मिक अटैक इसको माना जा रहा है, या आप आप इसको किस तरीके से देख रहे हैं कि ये, क्योंकि मैं इसको जब आसाम से जोड़ता हूँ तो मुझे कहानी कुछ और लगती है, लेकिन वर्तमान में पूरा का पूरा एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, डिस्कशन का डिस्कोर्स पूरा चेंज होता चला जा रहा है। तो विद्यार्थी परिषद का स्टैंड इस पर क्या है कि क्या हम मुसलमानों को इस देश से हटाना चाहते हैं, जो विरोध उसका हो रहा है कैसे हो रहा है, या ये कुछ घुसपैठ को कहीं रोकने का प्रयास है?
एक बात तो एकदम क्लियर है कि सीएए के प्रोटेस्ट के नाम पर अगर कोई व्यक्ति पूरे नॉर्थ ईस्ट को भारत से अलग करने की बात करेगा तो उसकी आवाज़ बंद करने के लिए विद्यार्थी परिषद हमेशा आगे आएगा।
फिर वो व्यक्ति और जिस तरीके का जो आप बोल रहे हैं कि आरोप लगता है कि किसी एक संप्रदाय विशेष के लिए हम बात कर रहे हैं, तो 2016 में JNU में जो देश विरोधी नारे लगे, जो उस समय JNU का अध्यक्ष था, वो किसी एक विशेष संप्रदाय का व्यक्ति नहीं है, माइनॉरिटी नहीं है, बल्कि हम जिसको आज अपने देश में मेजॉरिटी कहते हैं, एक ऐसे संप्रदाय का व्यक्ति है। तो ये आरोप लगाना कि विद्यार्थी परिषद इस दिशा में बात करता है, तो विद्यार्थी परिषद का क्लियर स्टैंड है कि देश के विरोध में बोलने वाला व्यक्ति किसी भी संप्रदाय का हो, किसी भी लिंग का हो, विद्यार्थी परिषद उसको देशद्रोही ही मानता है। उसके लिए वो हिंदू, मुस्लिम, सिख या ईसाई नहीं होता है। और इसी कारण से जहां जहां पर भी देश के विरोध में आवाज उठेगी, ऐसे लोगों की आवाज को बंद करने का काम संवैधानिक तरीके से अपने न्यायालयों के माध्यम से विद्यार्थी परिषद करेगी। 2016 में JNU कैंपस में जो हुआ उसका भी विरोध विद्यार्थी परिषद में किया। दिल्ली में जो हिंदू विरोधी दंगे लास्ट ईयर हुए, जिसको लेकर के अभी माननीय न्यायालय का एक वाक्य भी आया कि भारत में हिंदुओं को डराने के लिए दिल्ली में एंटी हिंदू राइट्स किए गए थे, तो वो अगर करने वाले लोग ये कहते हैं कि अजय हम तो बहुत डरे हुए हैं जी, हमको तो बचा लो जी, हमारे लिए तो कोई जगह नहीं है, तो ठीक है भाई, जहां आपको सुरक्षित जगह लग रही है वहां चले जाओ, किसने रोका है आपको? आपको आने से किसी ने नहीं रोका। और अब आपको सीएए के नाम पर आपको तकलीफ हो रही है, मतलब आप जो बेकार के लोग हैं उनको बुलाने के लिए आपको भारत में बहुत आपको स्वतंत्रता चाहिए। अभी खालिस्तान में क्या हुआ, मतलब माफी चाहती हूँ, अभी अफगानिस्तान में जिस तरीके के तालिबान ने हरकतें की और उसके बाद वहाँ के जो सिख लोग थे वो सारे सिख लोग भारत आए। अगर ऐसी सुविधा सीए जैसी सुविधा नहीं होती तो क्या वो आ पाते भारत? वो नहीं आते। और बाद में जो लोग विरोध कर रहे थे उन लोगों का सीएए के नाम पर शुरू हुआ विरोध, कब वो विरोध किसी के मर जाने के लिए कस्में खाने पर परिवर्तित हो गया, कब वो विरोध भारत के टुकड़े करने पर परिवर्तित हो गया, किसी को कुछ मतलब उसके पीछे का एक हिडन एजेंडा क्या था, वो हिडन एजेंडा निकल करके सबका सामने आया है।
यहाँ यहाँ एक क्वेश्चन मैं ऐड करूंगा, क्योंकि एक फिर ये पॉइंट इसके साथ उठता है जब हम सिखों की बात कर रहे हैं। अफगानिस्तान के सिख जब यहाँ आते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं धर्म से जो जो है मामला जुड़ा हुआ है, तो ये ओपन जो है ये मुसलमानों के लिए तो नहीं है, तो ये धर्म का मामला यहाँ कहीं ना कहीं तो घुसता है।
नहीं, जो सताए हुए हैं वो आएंगे ना, जो प्रताड़ित है उनके लिए मार्ग आएगा। जब आपको पता लगेगा कि जम्मू कश्मीर में जब कश्मीर में जब नाइन्टीज में क्या किया गया कि या तो धर्म परिवर्तन करो या तो मारे जाओगे, जब रिलिप सिलिप गिलिप की बात आपके पास आ जाएगी, आपके पास ऑप्शन ही नहीं बचेगा। पाकिस्तान में माइनॉरिटीज की क्या हालत है, इसीलिए तो कहा गया ना कि जो प्रताड़ित है उनके लिए यहाँ पर स्थान खुला है। तो अगर भाई आप अगर प्रताड़ित हो गए तब आपकी बात करेंगे, तो अभी तो आप ही प्रताड़ित कर रहे हो ना। तो अगर एक अपराधी व्यक्ति ये कह दे, मतलब कोई मारने वाला व्यक्ति, ये तो वही बात हो गई कि आप मुझे दो तमाचा मार दो फिर आप बोल दो अजी मैं मैं ही बहुत डरा सहमा हूँ, मैं ही बहुत डरा सहमा हूँ, तो ये तो बात को घुमाने वाली बात हो गई।
परंतु जो प्रताड़ित है उसके लिए है। और जब भारत अपनी सभ्यता को वापस से चरितार्थ करने की का प्रयास कर रहा है, भारत वसुधैव कुटुंबकम को चरितार्थ कर रहा है, भारत सर्वे भवन्तु सुखिनः को चरितार्थ कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों को दिक्कत हो रही है। दिक्कत होने का कारण, उनको दिक्कत क्यों हो रही है ये भी समझ में आ रहा है, क्योंकि जिन लोगों को भारतीय संस्कृति, भारतीय सभ्यता और भारतीय मूल्यों पर भरोसा ही नहीं है, जिनके विचार ही आयातित विचार हैं, जो वेटिकन सिटी से ही चल रहे हैं, जो मास्को में बादल बारिश होने पर भारत में छाता खोल करके बैठते हैं, वो भारत की बात नहीं करेंगे और ना वो भारतीय संस्कृति की बात करेंगे। और मुझे लगता है ऐसे लोगों से कोई अपेक्षा भी नहीं है हम लोगों को, क्योंकि वो कभी देश के या हमारे नेशन के रिकंस्ट्रक्शन में कंट्रीब्यूशन वो दे ही नहीं सकते, क्योंकि देश के ऐसे लोग जो देश को तोड़ने की कस्में खाएं, जो हमारे सैनिकों की, हमारे जवानों की हत्या करने के बाद में जब माओवादी हत्या करते हैं तो वो संस्थानों में डीजे बजाने वाले लोग, उनसे हमें कोई भरोसा नहीं है, ना ही हमें उनसे कोई उम्मीद है कि वो इस देश के लिए कुछ करेंगे। और, और मुझे पता है कि विद्यार्थी परिषद तो ठीक है कि विद्यार्थी परिषद के 33 लाख से अधिक सदस्य हैं जो नेशन रिकंस्ट्रक्शन के लिए काम कर रहे हैं, बट उसके अलावा भी देश के ऐसे बहुत सारे यूथ हैं जो शायद अभी तक विद्यार्थी परिषद से नहीं जुड़े हैं, पर वो भी देश के रिकंस्ट्रक्शन के लिए, नेशन के रिकंस्ट्रक्शन के लिए अपना कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं।
थैंक यू. जब विद्यार्थियों की बात आती है तो जोश की बात आती है, और जब जोश की बात आती है, जोश के साथ होश खोने की भी बात आती है। और विद्यार्थी परिषद छात्रों पे सामान्यतः, विद्यार्थी परिषद की पहले बात नहीं करूंगा, छात्रों के ऊपर हमेशा ये होता है आरोप कि बदमाशी करते हैं। मैं दिल्ली में जब आया था नौकरी करने तो हम चार दोस्त रहा करते थे और सुबह आठ बजे निकल जाते थे घर से, रात को नौ साढ़े नौ बजे बॉस की गालियां खा के, मार्केट से गालियां खा के घर पहुंचते थे। लेकिन लोगों को दिक्कत है, चार लड़के रहते हैं। तो ये सोसाइटी में इस तरह से हमारे लिए सोचा जाता है। तो छात्रों की जब बात आती है तो उग्र हैं छात्र, छात्रों की उग्रता की बात होती है, मारपीट की बात होती है। और पिछले कुछ वर्षों में विद्यार्थी परिषद, जिसकी छवि ऐसी है कि राष्ट्र निर्माण की बात होती है, चरित्र निर्माण की बात होती है, ऐसे कई मसले उठे जहां विद्यार्थी परिषद पे वैंडलिज्म का आरोप लगा है, गुंडागर्दी का आरोप लगा है। आ, हमारे संविधान में राइट टू स्पीच की बात है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात है, और इसका अधिकार सबको है। और लेफ्ट ऑर्गेनाइजेशंस ने बहुत तेजी से, इस, बहुत जोर से इस मुद्दे को उठाया है कि इधर से आवाज़ दबाने की कोशिश होती है, हम बोलना चाहते हैं। हालांकि मेरा अपना अनुभव छात्र राजनीति का ये है कि ऐसा वो कहते हैं, लेकिन आपका मुंह वो बंद करने की कोशिश करते हैं। लेकिन पिछले कुछ वर्षों में उमर खालिद, मैं उनकी आइडियोलॉजी से एग्री नहीं करता, लेकिन उमर खालिद जब रामजस कॉलेज में अपनी बात कहने जाना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि उसको कहने का हक है। आप उससे सहमत हैं या असहमत हैं ये एक अलग विषय है, और विद्यार्थी परिषद उनको वहां पे बात नहीं करने देता। पिंजरा तोड़ आंदोलन होता है, हम उससे सहमत हैं नहीं है, लेकिन वहां पे आरोप लगता है कि जो है बदतमीजी की जाती है। तो ऐसे में विद्यार्थी परिषद क्या कहीं ना कहीं घूम फिर के जिसके विरोध में खड़ी हुई है, क्या हम वैसे ही बनते चले जा रहे हैं? क्या हम उनको उनकी बात कहने नहीं देना चाह रहे? क्या हम उन्हीं के गुंडई के रास्ते पे जा चले जा रहे हैं?
सर, मुझे लगता है अभी आपने जिस एक व्यक्ति का नाम लिया तो अपने Lit Chowk के इस पवित्र मंच से और सम्मानित मंच से उस व्यक्ति का नाम ही नहीं लेना चाहिए।
क्योंकि वो जैसे लोग इस देश के लिए घातक लोग हैं और उनके ऊपर हमारे न्यायालय निर्णय ले रहे हैं और इतने वर्षों तक जेल में रह करके और जमानत पे रिहा होकर के लोग बाहर आते हैं और फिर बड़ी-बड़ी बातें करते हैं। दूसरा, आपने कहा कि अभिव्यक्ति की आज़ादी को सीमित करने और उनको बोलने से रोकने की बात, तो आपको क्या लगता है कि सेना को रेपिस्ट बोलना क्या ये अभिव्यक्ति की आज़ादी के अंतर्गत आता है? अपने देश को टुकड़े करने की कस्में खाना क्या ये अभिव्यक्ति की आज़ादी के अंतर्गत आता है? अफजल तेरे अरमानों को हम मंजिल तक पहुंचाएँगे, अफजल गुरु कौन? वो आतंकवादी। उस आतंकवादी का सपना क्या था? उसका सपना था हमारे देश में लोगों को मारना, आम लोगों की हत्याएँ करना। और उसके ऊपर जब सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया तो क्या बोला? Judicial killing of Afzal Guru. तो जिसका संवैधानिक संस्था पर भरोसा नहीं है, हमारे न्यायालय की बेइज्जती करने वाले लोग, हमारे जजों, हमारे जो न्यायाधीश हैं, उनकी बेइज्जती करना क्या ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है? हमारे संविधान का अपमान करना क्या ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है? भारतीय दंड संहिता का अपमान करना क्या ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है? और माफी चाहती हूँ, अगर ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है तो विद्यार्थी परिषद को ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता स्वीकार नहीं है। जो भी हमारे संविधान का अपमान करेगा, भारत माता का अपमान करेगा, भारत की इस भौगोलिक सीमा का खंडन खंडन करने के, की बात करेगा, विद्यार्थी परिषद उसको मुंहतोड़ जवाब देने के लिए संवैधानिक तरीके से खड़ा होगा। पहले भी खड़ा रहा है और हमेशा भी खड़ा रहेगा। तो अभिव्यक्ति, और ऐसे मुझे तो बड़ा आश्चर्य होता है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो कहने लग जाते हैं कि अजी अभिव्यक्ति की आज़ादी सीमित हो रही है, अभिव्यक्ति की आज़ादी का हनन किया जा रहा है। वो लोग ये क्यों बात नहीं करते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पहला अमेंडमेंट जो किया गया, संविधान संशोधन ही पहला किया गया, वो अभिव्यक्ति की आज़ादी को सीमित करने के लिए किया गया। किसने किया वो? कांग्रेस की सरकार ने किया। पर वही कांग्रेसी लोग कहेंगे कि जी अभिव्यक्ति की आज़ादी का हनन हो रहा है। तो ये वही लोग हैं जो अभिव्यक्ति की आज़ादी के नाम पर देश का, के देश को तोड़ने की कस्में खाने वालों का समर्थन करने लग जाते हैं। और समर्थन करने के साथ साथ में नहीं नहीं <laughs> मैं, मैं माफी चाहती हूँ, मतलब मेरी उंगली इधर है बट मेरा इशारा कहीं और है, इशारा कहीं और मैं कर रही हूँ। तो आप तो मुझे पता है आप पत्रकार हैं और राष्ट्रभाव वाले व्यक्ति हैं, मैं आपका बहुत सम्मान भी करती हूँ। तो ऐसे लोग। और दूसरा जो आपने कहा कि मारपीट और बाकी चीज़ों का आरोप लगता है, तो ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है मेरी आपसे भी ये शिकायत है कि आप भी शायद एक दिशा में ही बढ़कर आगे बढ़ रहे हैं। आपने शायद उनके आरोपों की तरफ तो ध्यान दिया, परंतु विद्यार्थी परिषद के साथ क्या हुआ, विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं की केरल में हत्या की गई, शायद वो आपने नहीं देखा। अलग अलग स्थानों पर तमिलनाडु में विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता या संघ के स्वयंसेवकों की हत्या की गई, वो शायद आपने नहीं देखा। या जो लोग विद्यार्थी परिषद के ऊपर आरोप लगाते हैं कि विद्यार्थी परिषद मारपीट करता है, पश्चिम बंगाल में ABVP की कार्यकर्ताओं को रेप की धमकियाँ दी गई, लोगों को वो नहीं दिखाई दिया।
विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं के साथ पश्चिम बंगाल में मारपीट की गई, वो लोगों को नहीं दिखाई दिया। अभी हाल ही में त्रिपुरा में जब विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता सदस्यता कराने के लिए एक विद्यालय में गए और जब वो वहां से निकल रहे थे तो वहां एक जिहादी आदमी ने उसको, हमारे कार्यकर्ता को धमकी दी। जब वो कार्यकर्ता नहीं माना, बाहर निकल करके आया और पुलिस स्टेशन तक गया, पुलिस स्टेशन पर पहुंचने के टाइम पर पुलिस स्टेशन के बाहर उसके ऊपर चाकू से जानलेवा हमला किया गया, पर वो विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता के ऊपर किया गया हमला किसी को दिखाई नहीं दिया गया। इसलिए नहीं दिखाई दिया क्योंकि वो जो चश्मा है ना, वो उस चश्मे में विद्यार्थी परिषद फिट नहीं होता, क्योंकि एक जो स्पेशल एजेंडा है उस एजेंडे में विद्यार्थी परिषद सेट नहीं होता और इस कारण से विद्यार्थी परिषद उनको चुभता है, विद्यार्थी परिषद उनको खटकता है। इसलिए भी खटकता है क्योंकि विद्यार्थी परिषद किसी आयातित विचार की नहीं बल्कि इस मिट्टी की बात करता है, इसलिए उनको विद्यार्थी परिषद खटकता है। विद्यार्थी परिषद उनको इसलिए खटकता है क्योंकि वो किसी मार्क्स की बात नहीं करता है, वो हमारे देश की लाचित लचित बरफूकन रानीमा गादिल्लू की बात करता है, वो इसलिए उनको खटकता है। और इसी कारण से है कि जब विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता अभी ग्राउंड पर उतरे तो मुझे बड़ी खुशी भी होती है कि विद्यार्थी परिषद ने सिर्फ एक आह्वान किया कि हम स्वाधीनता के पचहत्तरवें वर्ष में प्रवेश करने जा रहे हैं, तो हम लोगों को एक गांव एक तिरंगा अभियान लेना चाहिए और गांव-गांव जाकर के तिरंगा लहराना चाहिए और आम जन से उसका आग्रह किया। मुझे बहुत प्रसन्नता है कि पूरे देश भर में विद्यार्थियों के सहयोग से ABVP के नेतृत्व में एक लाख नौ हजार तीन सौ छप्पन स्थानों पर तिरंगा लहराया गया। और अभी आगे आने वाले समय में भी 26 जनवरी को हम तिरंगा रैली भी करने वाले हैं। अभी ज्ञात अज्ञात हुतात्माओं का सर्वेक्षण भी हम कर रहे हैं, ताकि एक जो हमारे देश में एक नैरेटिव बनाया गया कि इस देश को स्वाधीनता सिर्फ एकमात्र परिवार नहीं दिलाई है, उस, वो भी ये भी हुआ कि स्वाधीनता के पहले ब्रिटिशर्स हमारे देश का इतिहास लिखने की कोशिश कर रहे थे और स्वाधीनता के बाद में ब्रिटिश मानसिकता वाले एक परिवार की चाटुकारिता करने वाले तथाकथित इतिहासकारों ने इतिहास लिखा और ये बताने का प्रयास किया कि स्वाधीनता में एकमात्र परिवार का योगदान है, जिसके कारण भगत सिंह जी को भी हाशिए पर लाकर खड़ा कर दिया, सुभाष चंद्र बोस जी को भी हाशिए पर ला करके खड़ा करते हुए जापान के जो जी
मैं एक चीज इसमें जस्ट जोड़ूं, हाल के दिनों में ये हुआ है कि भगत सिंह जी के लिए बड़ा लेफ्ट ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, कम्युनिस्ट थे, तो जरा आप उसके बारे में कुछ आपका विचार है?
भगत सिंह जी सावरकर जी से प्रभावित थे। मुझे लगता है इससे बड़ा और कोई स्टेटमेंट हो ही नहीं सकता कि वो लेफ्टिस्ट थे कि नहीं थे। कोई व्यक्ति अंतिम दिनों में किसी एक लेफ्ट के किसी एक व्यक्ति को पढ़ ले तो उससे आप ये कह दें कि वो पूरा जीवन, मतलब ये हो जाए कि मैं अभी अभी जस्ट कोई चीज़ पढ़ूं और मैं कह दूं जब से पैदा हुई हूं तब से यही कर रही हूं, तो वो तो मतलब हास्यास्पद विषय ही हो जाएगा। परंतु सावरकर जी से वो प्रभावित थे, सावरकर जी को जानते थे, समझते थे, तो इसके कारण सावरकर जी तो लेफ्टिस्ट नहीं थे।
और सावरकर जी के विषय में तो क्या बोलना है, वो तो हम सभी उनकी देशभक्ति से, राष्ट्रभक्ति से हम सभी आ, मतलब परिचित ही हैं उनके विषय में। तो मेरा ये कहना है कि मैं जो पॉइंट ऐड कर रही थी सुभाष चंद्र बोस जी के भी विषय में कि ये वही लोग थे तथाकथित इतिहासकार जो कि एक एक खास विचारधारा से, आयातित विचारधारा से, या कहें कि मुगलिया माइंडसेट वाले ये लोग हैं, जिन लोगों ने सुभाष चंद्र बोस जी को भी जापान के जो उस समय शासक थे तो जो उनका कुत्ता तक कहा। तो जो व्यक्ति हमारे फ्रीडम फाइटर को, हमारे स्वाधीनता सेनानियों को तोजो का कुत्ता बोल सकता है, उन लोगों से हम क्या अपेक्षा करें कि वो देश के किस स्वाधीनता सेनानी के बारे में बात करेंगे? पूर्वोत्तर के स्वाधीनता सेनानियों के बारे में बात क्यों नहीं की? ताकि ये बताया जा सके कि भारत की स्वाधीनता में पूर्वोत्तर का कोई योगदान नहीं था, ताकि आपके मन में वो प्राइड फील नहीं हो, आपके मन में वो गर्व की भावना नहीं आ पाए। आपने साउथ के बारे में बहुत ज्यादा चर्चा नहीं की ताकि जो मध्य में रहने वाला जो विद्यार्थी है, उत्तर प्रदेश में, बिहार में या मध्य प्रदेश में रहने वाला जो विद्यार्थी है, उसको पता ही नहीं चले कि रानी माँ चेन्नम्मा का स्वाधीनता में क्या कंट्रीब्यूशन रहा है। आपने लचित बरफूकन को नहीं पढ़ने दिया कि ताकि जो यहाँ का विद्यार्थी है उसको पता ही नहीं चल सके कि लचित बरफूकन कहाँ के थे, उन्होंने क्या किया स्वाधीनता के लिए, कुछ पता ही ना चले। तो इस कारण से अभी हम इन सारे डायरेक्शंस में बढ़ रहे हैं और जब जब विद्यार्थी परिषद इन चीज, इन बातों के विषय में चर्चा करना शुरू करता है तो लोगों के आ, मतलब होता है ना, लोगों को विद्यार्थी परिषद खटकने लगती है। तो वो उनको, वो जितनी बार उनको विद्यार्थी परिषद खटकती है हमें उतनी बार अच्छा लगता है, क्योंकि हम देश के लिए काम कर रहे हैं ना, हम खटकते रहेंगे आपके लिए, हम हमेशा खटकते रहेंगे। और आप तो वैसे में भी वो लोग तो कुछ गिनी चुनी जगहों पे ही बचे हुए हैं, तो उनको अब ज़्यादा खटकने का हम अवसर भी नहीं देंगे क्योंकि वो समाप्त होने के कगार पे हैं अभी।
आप ये तो नहीं कह रहे हो कि सेव टाइगर्स कैंपेन अभी छोड़ दो? <laughs> हालाँकि मेरा ये मानना है कि भगत सिंह को आप लेफ्टिस्ट कहें या सावरकर जी से प्रभावित कहें, भगत सिंह जी इस देश के लिए लड़े थे, इसलिए आप जिसको जिस विचारधारा में उनको खांचे में बिठाना हो, असल बात वो है कि वो राष्ट्रवादी थे। अब ये हमारे लेफ्टिस्ट भाइयों को जरूर समझना चाहिए। और ये मेरा आखिरी सवाल है निधि जी, चुनाव जो है विश्वविद्यालयों के, चुनाव जो है बहुत महंगे, अलग से यहाँ सेशन दूसरा हो रहा है कि सस्ते वोट और महंगा चुनाव। चुनाव विश्वविद्यालयों के इतने महंगे हो चुके हैं कि सांसद बेचारा भी एक बार यूनिवर्सिटी का चुनाव लड़ने से डर जाए। JNU का थोड़ा सा मुझे हमेशा स्ट्रक्चर लगता है कि ठीक है वहाँ पे कैंपस के अंदर अंदर होता है, लेकिन मैं दिल्ली विश्वविद्यालय को अगर देखूँ तो वहाँ पे एक सांसद के चुनाव से कहीं ज़्यादा खर्चा होता है। राजस्थान विश्वविद्यालय में जिस समय मैं छात्र राजनीति में था, सौ गाड़ियों का काफिला, सौ गाड़ियों का काफिला किस लिए चाहिए था? लेकिन ये होता है एक आम छात्र, ऐसे कितने ही छात्र आप अपने संगठन से दूसरे संगठनों में या जो किसी संगठन से नहीं जुड़े हैं, आप देखें कि वो चुनाव लड़ सकते हैं, वो एक नेतृत्व दे सकते हैं, वो एक नई दिशा की बात कर सकते हैं।
वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए आगे नहीं आ सकते क्योंकि पैसे का प्रभाव इतना ज़्यादा है कि वो उस पैसे का इंतजाम नहीं कर सकते, वो उस तरह की गुंडागर्दी नहीं कर सकते। तो जैसा राजनीति हम चाहते हैं वैसी राजनीति के लिए, राजनीति की नर्सरी छात्र राजनीति है, वहाँ से उठने के लिए हम उनको मौका ही नहीं दे पा रहे हैं। तो क्या विद्यार्थी परिषद कुछ ऐसा प्रयास करेगा कि जिस तरह से JNU में है सब कुछ हैंड रिटर्न अंदर ही अंदर सब कुछ हो गया, खत्म हो जाता है, देश के बाकी विश्वविद्यालयों में भी ये जो काम है पैसे का प्रभाव जो है वो खत्म हो जाए, एक आम छात्र चुनाव लड़ने की सोच सके और वो एक नेतृत्व देने की बात कर सके।
देखिए, धन बल और बाहुबल ये दोनों ही मतदान के लिए, चुनाव के लिए घातक होते हैं। और जहाँ पर भी इनका दुरुपयोग होता है या कहें कि उनके लिए सदुपयोग होता है, परंतु है तो ये दुरुपयोग ही। जब भी उसका उपयोग करने का प्रयास किया जाता है तो एक अच्छी चीज़ या हम कहें कि जो एक अच्छी लीडरशिप है वो कहीं ना कहीं पीछे रह जाती है। परंतु मैं अगर आपको अपने विषय में बताऊं तो जब मैंने 2017 में छात्र संघ का चुनाव लड़ा तो पहले तो मेरे दिमाग में ही कभी नहीं था कि छात्र संघ का चुनाव लड़ना भी है, परंतु संगठन की तरफ से ऐसा था कि नहीं, विद्यार्थी परिषद के नाते से आपको लड़ना चाहिए, विद्यार्थी परिषद के बैनर से। तब मैंने जो समय चुनाव लड़ा तो मैं आपको आज बताऊं तो मैंने किसी व्यक्ति को दस रुपए की चाय तक नहीं पिलाई अपने छात्र संघ के चुनाव में। इस हिसाब से मैंने चुनाव लड़ा उस समय। और मुझे लगता है कि शायद जो आप जिस धन बल की बात कर रहे थे, अगर वो धन बल खर्चा होता छात्र संघ चुनाव में तो मैं भी कभी छात्र संघ चुनाव लड़ने के विषय में सोच ही नहीं सकती थी, क्योंकि पापा सरकारी नौकरी में हैं, राजस्व विभाग में हैं, सरकारी नौकरी करते हैं, सामान्य घर से आते हैं, तो वो कभी इतना थॉट जा ही नहीं सकता था। हाँ, परंतु ये मैं निश्चित रूप से कहूँगी कि धन बल और बाहुबल ये दोनों का ही उपयोग मतदान में नहीं होना चाहिए। परंतु मुझे एक विषय जो और भी लगता है, ऐसे लोगों का ये सब करने का मन क्यों बढ़ता है? क्योंकि जो सामने बैठा हुआ जो व्यक्ति है उसको ये पसंद आ रहा है। जिस दिन आपने विरोध करना शुरू कर दिया, जिस दिन आपने विरोध करना आरंभ कर दिया कि नहीं नहीं ये हमको नहीं चाहिए, ऐसे लोग हमें नहीं चाहिए, उस दिन से ऐसे करने वाले लोग भी रुक जाएंगे। तो आवश्यकता है कि अगर समाज को बदलना है तो अभी जैसे मैं indore के बारे में ही किसी से बात कर रही थी, किसी ने बोला कि indore में तो हमें एक रैपर भी कहीं सड़क पर पड़ा नहीं दिख रहा है। तो मैंने बोला कि स्वच्छ भारत अभियान का नारा किसी एक व्यक्ति ने दिया, पर उसको साकार किसने किया? साकार indore की जनता ने किया, जन आंदोलन वो बना। तो कोई भी अभियान या कोई भी थॉट वो तभी सक्सेसफुल हो पाता है जब जन सहभागिता उसमें होती है। जब जनता उस चीज़ का विरोध करने या उस चीज़ की स्वीकार्यता देने लग जाती है तो सामने वाले व्यक्ति की मानसिकता भी वैसे बनने लग जाती है। तो जिस दिन यूनिवर्सिटी का जो छात्र है वो अगर इसका विरोध करने लग जाएगा कि नहीं हमको इतनी गाड़ियों वाले लोग चाहिए ही नहीं चाहिए, हमें वो सामान्य व्यक्ति चाहिए जो हमारी बात को सुन पाए, भले उसके पास में पैसा नहीं है परंतु वो स्टूडेंट्स की आवाज़ को उठा सके।
जब वो ऐसा करने लग जाएगा, सामान्य छात्र आवाज़ उठाने लग जाएगा, तो ऐसे लोगों का जो धनबल की तरफ बढ़ते हैं या बाहुबल की तरफ बढ़ते हैं, ऐसे लोगों के भी वो हौसले फिर टूटेंगे और उनको लगेगा कि नहीं, अभी Studentpolitics या छात्र संघ चुनाव जो है वो कहीं ना कहीं उनकी दिशा अभी बदल चुकी है और ये पैटर्न नहीं है जिस सेम पैटर्न पे हम इतने सालों से चुनाव लड़ते चले आ रहे थे। पर ABVP में तो वैसे में भी हम बहुत सादगी से चुनाव लड़ते हैं, बहुत सादगी से स्टूडेंट्स का एक पूरा मैनिफेस्टो एजेंडा लेकर के आना, स्टूडेंट को पसंद आए तो आप वोट करिए, आपको कन्विंस करने की हम पूरी कोशिश करेंगे और उस अपने उस प्रयास के आधार पर हम आपसे वोट मांगते हैं। तो विद्यार्थी परिषद तो इसी के आधार पर आगे बढ़ती है।
बहुत अच्छी बात है, जिस तरह का हम सरकार चाहते हैं, मतलब पहले होता था यथा राजा तथा प्रजा, अभी उल्टा है, यथा प्रजा तथा राजा। तो मैं निधि जी की बात से सहमत हूँ, जैसा हमें, हमें चाहिए सरकार, हमें लोग तो वैसे चुनने पड़ेंगे। और मेरे से कई बार लोग पूछते हैं कि आपके उपन्यास इतने राजनीतिक और उसी की बात क्यों करते हैं, राजनीति है तो नेगेटिविटी आती है, लेकिन कहीं ना कहीं मैसेज वही देना है कि यार ये नेगेटिविटी अगर बदलना है आपको तो बदलिए। बाकी मैं एक, एक रिक्वेस्ट आपसे और करूंगा कि आप चाय जरूर पिला दिया करें, क्योंकि चाय का रंग भगवा होता है। अ, दोस्तों मेरी तरफ से सवाल खत्म है और चूंकि सेशन का समय भी खत्म हो गया, लेकिन सिर्फ एक सवाल हम कोई लेंगे अगर किसी का सवाल हो। जी।
Thank you, moderator sir, and thank you, Nidhi ma'am. Uh, my name is Aditya, and, uh, I have two questions. The first one, क्योंकि जैसा कि बात हो रही थी कि धरातल पे चीज़ें कैसे होती हैं, धनबल की भी अभी बात हुई। लिंगडो कमेटी आई थी 2005 में, उसमें कई सारे पॉइंट्स मेंशन हुए थे। तीन पॉइंट्स मेंशन हुए थे, 75% अटेंडेंस, और किसी भी छात्र नेता जो चुनाव लड़ा है 5000 रुपये से ज़्यादा एक्सपेंडिचर नहीं होगा। लेकिन मैं कानपुर से आता हूँ, तो राजनीति कैसी है वहाँ पे, उस प्रांत में, अवध प्रांत से आता हूँ। हाल ही में निर्वाचित ABVP के कई सारे नेता वहाँ पे थे। काफिला चलता है, माहौल बनता है, फिर उसके बाद एक समारोह किए जाते हैं। क्या नहीं लगता कि आपने जैसा कहा कि पैसा नहीं खर्च होता है, च-, छात्र चुनाव नहीं लड़ पाते हैं, अगर ऐसा होता कि ज़्यादा पैसे लगते हैं, आपके फादर गवर्नमेंट जॉब में थे, लेकिन चीज़ें क्या धरातल पे दूसरी तरह से नहीं हो रही हैं?
नहीं, मुझे लगता है मैं प्रत्यक्ष प्रमाण हूँ। वो बोल संस्कृत में लाइन है ना, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, मैं प्रत्यक्ष हूँ आपके सामने, प्रमाण हूँ मैं। अगर शायद इतना धन खर्चा हो रहा होता तो मैं कभी छात्र संघ चुनाव लड़ती ही नहीं। और विद्यार्थी परिषद संगठन में ही ये संभव भी हो पाता है कि एक गांव से आई हुई एक लड़की, एक छोटे कस्बे से आई हुई लड़की, जो शायद कभी बहुत ज़्यादा जिसके विचार भी नहीं रहे कभी इतना ना, जिसने कभी छात्र संघ चुनाव लड़ने के विषय में सोचा भी था, वो व्यक्ति अगर चुनाव लड़ पाता है, उसका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, घर में इनकम कितनी है, पैसा है कि नहीं है, गाड़ी आ सकती है कि नहीं आ सकती है, इन सब चीज़ों के बारे में अगर कोई एक छात्र संगठन नहीं सोचने वाला है तो वो ABVP है, क्योंकि हम सिर्फ स्टूडेंट में ये देखते हैं कि कौन सा स्टूडेंट ऐसा है जो छात्रों का प्रतिनिधित्व कर सकता है, छात्र संघ के माध्यम से छात्रों के मुद्दों को हल कर सकता है। जिसके अंदर वो क्वालिटी है वो छात्र संघ चुनाव लड़ेगा, फिर धन हो या नहीं हो, धन मैटर नहीं करेगा उस दिशा में।
धन्यवाद निधि जी। और चूँकि समय अब सेशन का समाप्त हो चुका है तो हम धन्यवाद आपका भी करते हैं कि आपने शांति से सुना। और पहले जो शुरू शुरू में बात की थी याद रखना, चाहे जैसा भी लगा बाहर जाके बोलना कि भाई साहब क्या बात की है दोनों लोगों ने, ठीक है।
हेलो, बहुत ही ज्वलंत प्रश्न आपने पूछे और निधि जी ने क्या कमाल जवाब दिए उनके। मैं चाहता हूँ जोरदार तालियाँ एक बार। छात्र राजनीति की दिशा और दशा तय करने वाला ये सत्र था। कई सवालों के जवाब भविष्य के राजनेताओं को यहाँ पर मिले और हमने देखा कि भविष्य, हमने नहीं देखा सुषमा स्वराज जी जब उनके युवावस्था में थी तब वो कैसा बोलती थी, लेकिन हमें एहसास हो गया, हमें एक सुषमा स्वराज जी को बनते हुए देख रहे हैं निश्चित तौर पर। मैं अनुरोध करूंगा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के मालवा प्रांत मंत्री श्री घनश्याम चौहान जी से कि वे आएं और बहुत ही Lit Chowk से जुड़े हुए एक बहुत ही कमाल के युवा चित्रकार श्री इंद्रनील मजूमदार ने निधि जी का एक जो पोर्ट्रेट बनाया है वो उन्हें भेंट करें। और उसके बाद मैं आग्रह करूंगा मध्य प्रदेश भारतीय जनता युवा मोर्चा के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रभारी श्री प्रखर दवे कानू जी से कि वे इन दोनों वक्ताओं को एक Lit Chowk की ओर से आभार प्रदर्शन करें।
सम्माननीय naveen choudhary सर और nidhi tripathi जी, आप दोनों का मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूं कि आप लोगों ने अपना समय निकाला और इस indore के त्यौहार में आप लोग शामिल हुए। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग ऐसे ही हम, हम युवाओं को आगे दशा और दिशा देते रहेंगे। तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और एक बार फिर indore के त्यौहार Lit Chowk में आपका स्वागत है।